नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, welcome to Magnet Brains, India's best online learning platform, जहां आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक का सारा education absolutely free of cost. Students, आप हमारे साथ अपने स्कूल एग्जामिनेशन की तैयारी कर सकते हैं, बल्कि अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में भी अच्छे परफॉर्मेंस की गारंटी ले सकते हैं हमसे लिखित में, बशर्ते आप और हम मिलके अच्छे से मेहनत करेंगे तो। तो आपकी परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए, बढ़ाने के लिए, अच्छा करने के लिए Magnet Brains लेके आया है एक और नया इनिशिएटिव, जहां पे हम आपको पढ़ा रहे हैं क्लास टेंथ मैथमेटिक्स के सारे चैप्टर्स के सारे फॉर्मूलाज एट वन गो। मतलब एक सेशन में आपका एक चैप्टर पूरी तरीके से उसके सारे फॉर्मूलाज रिवाइज हो जाएंगे फटाफट, वो भी 10 मिनट के अंदर अंदर, बिना आपका ज्यादा समय वेस्ट किए। ये आपको काफी हेल्प करेगा जब आप चैप्टर्स को रिवाइज करेंगे, और साथ ही साथ जब आप अपने एग्जाम्स में जा रहे होंगे तो उसके कुछ घंटे पहले यदि आपको क्विक रिवीजन करना है तो this is the best thing that you can do. चलिए, ये है चैप्टर 4, नाम है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। 4 के पहले 3, उसके पहले 2, उसके पहले 1 कवर हो चुके हैं। अगर आपने वो नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा, वहां से जाके आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं हम आज का सफर बिना आपका ज्यादा समय वेस्ट किए। सबसे पहले तो हमें ये ध्यान होना चाहिए कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती क्या है, इसका फॉर्मूला क्या होता है और कैसे बनती है। ठीक है, तो देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन की जो जर्नी है वो शुरू होती है कक्षा 8वीं में आपने पढ़ा है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस के बारे में। ठीक है, यहां से आपने कक्षा 9वीं में पढ़ा है पॉलिनोमियल्स के बारे में। ठीक है, पॉलिनोमियल्स में एक आपने पढ़ा है कॉन्सेप्ट ऑफ डिग्री, जिसका मतलब होता है highest power of a particular polynomial. ठीक है, और ऐसे पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री 2 होती है, ऐसे पॉलिनोमियल जिसकी डिग्री 2 होती है उन्हें आप कहते हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। ठीक है, और यहीं से जन्म होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स से ही बनते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। फर्क क्या होता है, पॉलिनोमियल में आप बहुत सारी वैल्यूज रखते हैं एक्स की तो आपको नई नई वैल्यूज मिलती हैं, पर इक्वेशंस एक सिट एक फिक्स फॉर्मेट में चलते हैं जहां पे आपको वैल्यूज कुछ निर्धारित ही होती हैं, हर वैल्यू पे वो एप्लीकेबल नहीं होते। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशंस का जन्म कहां से हुआ है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल से। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस की डेफिनेशन क्या होगी, ऐसी इक्वेशंस जिनकी हाईएस्ट पावर 2 है और वो एक वेरिएबल में है। जैसे यहां पे है a x square plus b x plus c equal to zero. ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्या है, स्टैंडर्ड फॉर्म है। एक बार दोबारा से समझेंगे क्या बोला हमने। हमने कहा कि भैया ऐसी इक्वेशंस जो कि एक वेरिएबल में हो और जिसकी हाईएस्ट पावर 2 हो उसे आप कहते हैं क्वाड्रेटिक। अगर हाईएस्ट पावर 2 से कम 1 हो जाए तो उसे आप कहते हैं लीनियर। ठीक है, अब इसमें a not equal to 0 होना कंपलसरी है, क्योंकि अगर a 0 हो जाएगा तो क्वाड्रेटिक का पूरा जो होल पावर 2 है वही गायब हो जाएगा, तो अस्तित्व ही नहीं बचेगा। ठीक है, A B C can be real numbers, ये आपको पता है।
अब यहाँ देखो अच्छी सी इंपॉर्टेंट सी बात, अ रियल नंबर से अल्फा, यदि एक नंबर है अल्फा, ठीक है, जिसको आप जैसे ही क्वाड्रेटिक इक्वेशन में रखते हैं तो आपकी इक्वेशन हो जाती है justify. For example, for example अगर मेरे पास है x square plus five x plus six equal to zero, इस इक्वेशन में यदि मैं x की वैल्यू वन रख देता हूं, जैसा कि हम लोग पॉलिनोमियल्स में भी करते हैं, वेरिएबल को पा-, वेरिएबल को हम एक न्यूमेरिक वैल्यू देके सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। जैसे मैंने वन रखा, one square plus five into one plus six, ये हो जाएगा one plus five plus six which is equal to eleven but not equal to zero. मतलब मैं ये x equal to one इस इक्वेशन के अंदर नहीं फिट बैठा पाया। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है कि x equal to one is not a root, वो रूट नहीं है। तो रूट और सॉल्यूशन क्या होगा? रूट और सॉल्यूशन x की वो वैल्यूज होंगी जिन्हें इक्वेशन में रखते ही मेरी इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। फॉर एग्जाम्पल वन की जगह रख दो माइनस टू, तो आपको क्या मिलेगा सर? माइनस टू का square five into minus two. अब इसको यदि आप सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा four minus ten plus six which is equal to zero, तो x equal to minus two. तो ये जो माइनस टू है ये आपका रूट या फिर सॉल्यूशन है। और वही यहाँ पे स्टेटमेंट में लिखा है कि एक ऐसी वैल्यू जो कि हमारी इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दे, a alpha square that is x की जगह अल्फा रखा आपने, b into alpha plus c equal to zero, ये सेटिस्फाई हो गई, मतलब हमारा आंसर आ गया। अब सर क्या ऐसे हर बार वैल्यू रख के देखना पड़ेगा कि आंसर क्या आएगा? नहीं, हमारे पास एक मेथड है जिसे हम कहते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, ठीक है, जिसमें हम बीच वाले टर्म को दो भागों में स्प्लिट करते हैं और उसके बाद फिर जो दो फैक्टर्स आते हैं वहाँ से हम जीरोस या फिर सॉल्यूशन निकालते हैं। टेक्निकली ज्यादातर केसेस में यही मेथड यूज होता है। अगर आपको ये मेथड डिटेल में रिवाइज करना है तो हमने एक और सेशन बनाया है जिसमें आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन का एक डिटेल्ड रिवीजन मिलता है थर्टी मिनट्स के अंदर। अगर आपको वो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि मिडिल टर्म स्प्लिटिंग को कैसे अप्रोच किया जाता है, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। पर अभी के लिए मिडिल टर्म स्प्लिटिंग आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए, उसकी मदद से आप आसानी से दोनों फैक्टर्स फिर फैक्टर्स की मदद से रूट्स निकाल सकते हैं। अच्छा, अब कुछ इक्वेशंस ऐसी जटिल होती हैं कि मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से हम उनका आंसर नहीं निकाल पाते हैं। उस केस में आ जाता है हमारे रेस्क्यू के लिए क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, जो हमें किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स या सॉल्यूशंस या वो वैल्यू जिसपे इक्वेशन सही सिद्ध हो जाए, सेटिस्फाई हो जाए, वो बताता है। तो फॉर्मूला क्या है हमारा कि x is equal to Minus b plus minus root of b square minus four a c upon two a. Sir यहाँ प्लस माइनस का क्या मतलब है? देखो आपको याद होगा कि यदि पावर टू है तो कितने जीरोस होंगे मैक्सिमम? तो सर एटमोस्ट टू जीरोस। तो यहाँ पे भी वो दो जीरोस कैसे आते हैं? एक बार हम बीच का साइन पॉजिटिव लेते हैं और एक बार हम बीच का साइन नेगेटिव लेते हैं। तो ये हो गया एक जीरो और इधर पे आ जाता है दूसरा जीरो। ठीक है, ये आपको क्लियर है? बिल्कुल सर। अब जरा इस फॉर्मूला को थोड़ा सा ध्यान से देखो। इसमें माइनस बी पता लगाना आसान है, इक्वेशन में दिया होगा। टू ए पता लगाना आसान है, ए की वैल्यू इक्वेशन में दी होगी, सिर्फ आपको टू से मल्टीप्लाई करनी है। जो जटिल पार्ट आता है वो आता है ये रूट के अंदर, ठीक है, और इसीलिए इस जटिल पार्ट को कई बार हम अलग से भी सॉल्व करते हैं। और जब आप उसको अलग से सॉल्व करते हैं तो अलग से कुछ नाम भी देना पड़ेगा, और वो नाम होता है हमारा डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है, जिसको हम डी के रूप में दिखाते हैं, ठीक है। तो जो डी होता है is equal to b square minus four a c के बराबर होता है। इसीलिए काफी जगह यही फॉर्मूला इस रूप में भी लिखा जाता है कि x equals to minus b plus minus root of d upon two a, ठीक है। कुछ जगह पे ऐसे भी लिखा जाता है जहां पे d की वैल्यू हम अलग से निकालते हैं, पहले b square minus four a c का कैलकुलेशन करके। b, a और c आपको आपकी इक्वेशन से ही मिलते हैं। अब क्योंकि d का इतना इंपॉर्टेंट रोल है हमारे पूरे रूट्स या सॉल्यूशन निकालने में, d की वैल्यू काफी हद तक हमारे रूट्स के नेचर को भी अफेक्ट करती है। ऑब्वियस सी बात है भाई, जैसे रूट्स है तो उनका कुछ ना कुछ नेचर तो होगा। तो जो रूट्स का नेचर है वो आइडेंटिफाई करने के लिए हमने d को मुख्य रोल में रखा है। D की जो भी वैल्यू होगी उसके हिसाब से डिसाइड होता है कि हमारे रूट्स कैसे होंगे। अब d जो है वो मैथमेटिकल कैलकुलेशन से आता है तो इसकी वैल्यूज कुछ ना कुछ होंगी ही। तो ब्रॉडली d की वैल्यू को हमने तीन कैटेगरीज में आइडेंटिफाई किया है, ठीक है। एक, it can be more than zero, ठीक है, तो आपने लिखा यहां पे d more than zero, it can be equal to zero and it can be less than zero, ठीक है। इन तीनों ही अलग-अलग वैल्यूज के आने पे, d के अलग-अलग वैल्यूज आने पे किसी भी इक्वेशन में आप थोड़ा सा अपने आप को बता पाते हैं या लोगों को बता पाते हैं कि रूट्स का नेचर कैसे होगा। यदि d की value that is b square minus four a c की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो क्या होगा, तो इक्वेशन के दो रूट्स होंगे और दोनों रूट्स कैसे होंगे, देखो यहाँ लिखा हुआ नीचे वाले पॉइंट में जो मैं कह रहा था कि यदि d की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो आपके दो रूट्स होंगे और दोनों रूट्स कैसे होंगे, डिस्टिंक्ट होंगे, मतलब अलग अलग होंगे। जैसे जो मैंने एग्जांपल लिया था x square plus five x plus six का, उसमें एक वैल्यू आ रही थी माइनस टू, दूसरी वैल्यू आएगी माइनस थ्री, ठीक है, आप चाहे तो करके देख लीजिएगा। तो वो कैसे हुए, दो रूट्स हुए और दोनों एक दूसरे से अलग हुए, minus two and minus three. Difference है। वो कब होता है, जब d की वैल्यू मोर देन जीरो हो। आप चाहें तो उसी इक्वेशन में d की वैल्यू निकाल सकते हैं, आपको वो मोर देन जीरो ही मिलेगी। दूसरी तरफ अगर वो जीरो के बराबर हो जाता है तो भी आपको दो रूट्स मिलते हैं, लेकिन अब की बार इक्वल रूट्स मिलते हैं या रिपीटेड रूट्स मिलते हैं। मतलब जैसे मान लो कि एक इक्वेशन है x square minus four x minus plus four, ठीक है, उस केस में x की वैल्यू आएगी, आपके जो दो रूट्स आएंगे वो आएंगे टू, ठीक है, पहला रूट भी टू, दूसरा रूट भी टू, क्योंकि एटमोस्ट हो सकते हैं ना दो, एग्जैक्टली दो तो हो नहीं सकते, और यहां भी दो हैं लेकिन रिपीट हो रहे हैं, ठीक है, तो उस केस में आप कहते हो कि equal real roots. Is this clear? Ji sir. तीसरा हो गया यहाँ पे जब आप लेस देन जीरो हो जाते हो, मतलब बेसिकली नेगेटिव चले जाते हो, तो जब आप नेगेटिव जाएंगे तो जीवन में कुछ अच्छा तो होगा नहीं, नेगेटिव है मतलब कहीं ना कहीं नो होगा बिल्कुल, और नो कहाँ आता है, रियल रूट्स के आगे, अर्थात there are no real roots, या फिर आप कुछ जगह ऐसे भी लिखा जाता है कि quadratic equation does not exist, कि उसके रूट एग्जिस्ट नहीं करते, तो नो रियल रूट्स लिखो या फिर रूट्स डज not exist लिखो, बात बराबर ही हो जाती है। ऐसे सवाल आपको अक्सर आते हैं जब आपको दो मार्क में पूछा जाता है कि नेचर बता दो, या आपको नेचर बता देंगे और ए बी सी में से कोई अननोन क्वांटिटी आपको बतानी होगी, तो इस तरीके से आप उसको निकाल सकते हैं इनमें से किसी फॉर्मूला का यूज करके। वर्ड प्रॉब्लम भी आते हैं जहां पे आपको सॉल्यूशन निकालना होता है, लेकिन वो ज्यादा नंबर में आएंगे, तो वो उसकी प्रैक्टिस भी आप कर लीजिएगा। चलिए इसी के साथ हमारा सेशन होता है समाप्त। हमने सारे फॉर्मूला रिवाइज कर लिए डिटेल्ड वे में, और आपको अगर हमारे और वीडियोस और लेक्चर्स देखने हैं तो प्लीज़ हमें यूट्यूब पे फॉलो करें और हमारी ऐप और वेबसाइट को डाउनलोड करें, क्योंकि आपको बहुत सारा कंटेंट यहाँ क्लासिफाइड मैनर में मिल जाता है। इसके अलावा हमारी बुक्स और ई बुक्स को भी आप यहाँ से प्रोक्योर कर सकते हैं, और आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं for more fun learn content and अच्छी सी चीज़ें जानने के लिए, इन्फॉर्मेशन जानने के लिए, ठीक है। अपना ध्यान रखें, अच्छे से पढ़ाई करें। Stay home, stay safe, take care, bye bye, good day, see you soon. नमस्ते।